तो 11 क्लास स्टार्ट करते हैं आज सबसे मेन टॉपिक Complex number का, यानी Mathematics में chapter number 5 complex number and the quadratic equation में एक्सरसाइज नंबर 5.2 का topic question number 3 polar form में कैसे कन्वर्ट किया जाए किसी एक Complex number को। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, 100% Exam में मिलता है, कॉम्पिटिटिव Exam में भी आता है। चलिए स्टार्ट करते हैं किस तरह से किसी भी Complex number को polar form में चेंज करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन मैंने 3 यहाँ लिख रखा है, z is equal to 1 minus का i। तो सबसे पहले आप क्या करिए, इसको कंपेयर करिए z is equal to x plus I y से। तो x कितना आएगा 1, y कितना आएगा बताइए कितना आएगा -1। -1 कैसा आया, i का कोफिशिएंट कितना है, जहां कुछ नहीं होता वहां 1 होता है कोफिशिएंट इनटू में। 1 लिया, निगेटिव साइन तो निगेटिव ले लिया। इतना हो जाने के बाद सबसे पहले इसका आप निकालिए मॉडुलस। देखिए स्टेप टू स्टेप मैं बता रहा हूँ आपको, देखते रहेंगे। मॉडुलस निकालते हैं, मॉडुलस निकालने का फॉर्मूला लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, क्या था, x square plus y square with under root. तो आप दोनों पे स्क्वायर लगा के जोड़ दीजिए तो कितना आ गया, √2 आ गया। इतना हो जाने के बाद सेकंड स्टेप होगा find out the argument. Last video मैंने पूरा आर्गुमेंट निकालना सिखाया था, ये चैनल पर अवेलेबल है, ज़रूर देखिएगा, पूरा आर्गुमेंट आपको क्लियर हो जाएगा। फिर भी लेकिन पूरा आपको यहाँ भी बताऊंगा, इस वीडियो में भी देखते रहिए। तो आर्गुमेंट कैसे निकालते हैं, आर्गुमेंट निकालेंगे। आखिर polar form की जो polar form क्या होती है, पहले लिख के दिखाता हूँ आपको। Z is equal to होता है r cos theta plus i sine theta. ये जो होती है polar form होती है। तो इस polar form में मुझे r put करना है। r क्या होता है, ये जो मॉडुलस होता है इसको r बोलते हैं। ये जो थीटा होता है यहाँ पे अल्फा भी रिप्रेजेंट किया जाता है, लेकिन ये होता क्या है, आर्गुमेंट होता है। तो ये दोनों जगह आर्गुमेंट पुट करना, मुझे r put करना है। r तो मैं निकाल चुका हूँ, बचा क्या, आर्गुमेंट। तो वो मैं आपको निकालना सिखाने जा रहा हूँ। तो उसको कैसे निकालेंगे, अल्फा भी लिख सकता हूँ, फिर देखिए पूरा बताता हूँ। तो सबसे पहले आर्गुमेंट निकालने के लिए निकालते हैं थीटा। तो क्या फॉर्मूला होता है, tan inverse mod y upon x। Y कहाँ से आएगा, ये जो वैल्यू निकाली -1, ये मॉड है, और x कितना है 1। देखिए मॉड लगाने का मतलब ये होता है कि हमेशा वैल्यू जो आएगी पॉजिटिव आएगी, यानी 1 आएगा। 1 अपॉन 1 मीन्स 1 ही होता है। निगेटिव कहाँ चले गया, मॉड में पॉजिटिव हो गया। अब ये tan inverse होता क्या है, देखिए सीधे सीधे बताऊँ आपको बहुत इजी तरीके से। tan inverse 1 का मतलब ये है कि tan में किस डिग्री पे, किस एंगल पे 1 वैल्यू मिलती है। सोचिए कि tan में कब 1 आता है, बिल्कुल सही है 45 पे आता है। अगर रेडियन में लिखे तो उसको लिखेंगे π/4। ये जो हमारे पास आया है थीटा आया तो है, लेकिन ये कंप्लीट आर्गुमेंट नहीं है, ये सिर्फ थीटा है। आप सोचें थीटा वहाँ भी लिख दिया है, लेकिन वो आर्गुमेंट वाला है, ये भी नॉर्मल थीटा निकला है, सिर्फ एंगल को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब निकालते हैं आर्गुमेंट। आर्गुमेंट निकालने के लिए मैंने अभी लास्ट वीडियो में आपको बताया था, दोबारा से बताना चाहता हूँ आपको यहाँ पे कि आखिर आर्गुमेंट कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो आर्गुमेंट डिपेंड होता है कि आखिर वो जो पॉइंट होगा एक्स वाई किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। तो ये वाला पॉइंट हमारे पास जो है x 1 y negative, यानी x positive है y negative है, तो यानी x positive y negative किस क्वाड्रेंट में होता है पहले ये डिसाइड करना होता है। तो ये फिगर आपके सामने है, पहला क्वाड्रेंट, दूसरा क्वाड्रेंट, तीसरा और चौथा। अगर पहले क्वाड्रेंट में है दोनों पॉजिटिव होंगे, दूसरे में निगेटिव पॉजिटिव, तीसरे में निगेटिव निगेटिव, चौथे में पॉजिटिव निगेटिव, बिल्कुल सही है, यानी चौथे में लाई कर रहा है पॉजिटिव निगेटिव। अगर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉइंट लाई कर रहा है तो इसका आर्गुमेंट होगा ओनली थीटा, मतलब जो भी वैल्यू आई थीटा के वो हो जाएगा। लेकिन अगर वो सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो आर्गुमेंट होगा पाई माइनस थीटा, और थर्ड में कर रहा है तो उसमें हो जाएगा निगेटिव पाई माइनस थीटा, और अगर फोर्थ में कर रहा है निगेटिव थीटा हो जाता है। तो ठीक है, तो ये वाला लाई कर रहा फोर्थ क्वाड्रेंट में, means point x comma y lie in fourth quadrant. तो फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर लाई करता है तो आर्गुमेंट होता है निगेटिव थीटा, ये सामने। तो कितना निकाला था मैंने, पाई अपॉन 4 पुट कर दीजिए, तो ये आर्गुमेंट आ चुका है। यही आर्गुमेंट अब मैं पुट करूंगा polar form में, z is equal to r cos theta plus i sin theta. ठीक है, कंफ्यूज ना होइएगा, थीटा एंगल से रिप्रेजेंटेशन है और ये आर्गुमेंट का थीटा रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे होता है। आप अल्फा भी लिख सकते हैं, तो cos theta, theta कितना है negative pi by 4 plus i sine pi by 4 negative sine. ठीक है, इतना तो हो गया, लेकिन याद रखिएगा इसकी वैल्यू नहीं पुट करनी है आपको, मतलब ये ना करेगा पाई बाई 4 भी कॉस पे पाई बाई 4 कितना होता है पुट कर दें, ऐसा कुछ नहीं करना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो वैल्यू वही आ जाएगी जो स्टार्टिंग में थी। ये polar form है, तो बस इतना कर सकते हैं। आप साइन जो है आप बाहर निकाल सकते हैं, कॉस में तो पॉजिटिव हो जाता है, साइन में बाहर आ सकता है पाई बाई 4, और आप इसको डिग्री में लिख सकते हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका ये polar form, Exam में ज़रूर आता है, सीख लीजिए, नोट कर लीजिए, 100% Exam में मिलेगा। अगर ये क्वेश्चन आपको थोड़ा डाउटफुल लग रहा है तो एक और मैं क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ और अच्छी तरह से अभी आपको रेडी हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन मैं नोट कर लिया है, change into the polar form. Polar form में चेंज करना है तो सबसे पहले क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे किससे, z is equal to x plus i y से। तो x कितना आ जाएगा बताइए, x कितना -1, y कितना है तो coefficient of the i, i के साथ कुछ नहीं है तो 1 होगा, पॉजिटिव तो पॉजिटिव लिख देंगे। अब निकालते हैं आर्गुमेंट आपका पहले मॉड्यूलस। तो मॉड्यूलस निकालने का फॉर्मूला क्या था, x square plus y square, value put कर देते हैं, 1 का स्क्वायर प्लस 1 का स्क्वायर, तो 1 प्लस 1 कितना होता है, 2 होता है। भाई हमारे पास r तो आ गया, r ही हमारा मॉड्यूलस होता है, r से रिप्रेजेंट किया जाता है मॉड्यूलस r से भी। इतना हो जाने के बाद निकालना है मुझे आर्गुमेंट। polar form क्या होती है, z is equal to r cos theta plus i sine theta. Theta means होता है आर्गुमेंट, r होता है मॉडुलस जो कि निकल चुका है। अब निकालते हैं आर्गुमेंट। आर्गुमेंट निकालने का तरीका बताया था मैंने, theta is equal to tan inverse mod y upon x।
देखिए मेथड ये जो है ना ncert में नहीं दे रखा, देखिए बहुत इजी मेथड है, बहुत इजी मेथड है, इससे आप निकालेंगे तो चुटकियों में आंसर निकाल देंगे आप, ज़रा सा कंफ्यूज नहीं होंगे आप। तो y कितना है, देखिए 1 है, x कितना है, -1 है, लेकिन निगेटिव से कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है। क्यों नहीं पड़ रहा है कि मॉड लगा है, मॉड लगा है तो वैल्यू कैसी आएगी, पॉजिटिव ही आएगी, तो यहाँ पे 1 आ चुका है। तो आपको करना है क्या, मैंने बताया था लास्ट वीडियो में, tan inverse 1 का मतलब ये है कि आखिर tan में 1 वैल्यू कितने डिग्री पे आता है, बिल्कुल सही है 45 पे आता है, तो 45 मीन्स पाई बाई 4 पे आता है, ये थीटा आ गया। ठीक है, अभी ये कंप्लीट आर्गूमेंट नहीं है, आर्गूमेंट निकालने को बचा हुआ है। तो आर्गूमेंट कैसे निकालेंगे, उसके लिए क्या करेंगे, पॉइंट जो मैंने लिखे थे यहाँ पे वो पॉइंट क्या था, x, y था, उसकी वैल्यू क्या थी, -1 और 1। ये जो वैल्यू है -1 और 1, ये सोचिए किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा। तो देखते हैं हमारे पास निगेटिव और पॉजिटिव साइन किस में आता है। निगेटिव पॉजिटिव जो आता है सेकंड में आता है, और सेकंड में आर्गुमेंट जो होता है पाई माइनस थीटा होता है, तो इसलिए इसको सेकेंड क्वाड्रेंट में है। तो सेकेंड क्वाड्रेंट के अकॉर्डिंग आर्गुमेंट ARG argument जो होता है पाई माइनस थीटा, और थीटा कितना निकाला मैंने यहाँ पे पाई बाई 4, घटा देते हैं तो कितना आ जाएगा 3 पाई बाई 4। बस आपको इतना लिख देना है। उसके बाद polar form में चेंज करने के लिए polar form, तो उसके polar form का फॉर्मूला क्या था, z is equal to r in bracket cos theta plus i sin theta। और ये थीटा क्या होता है, आर्गुमेंट होता है, आपको आर्गुमेंट पुट करना है। तो cos theta, theta कितना निकला 3 pi by 4 plus i sin 3 pi by 4। आगे कुछ भी नहीं करना है, आपको कोई वैल्यू नहीं पुट करनी है, ये कंप्लीट आपका हो चुका है। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों next question, question number 5, z is equal to -1 minus i, change करना है इसको ही polar form में। तो सबसे पहला स्टेप जो होगा, आप कंपेयर करेंगे x plus I y से, तो x कितना आ जाएगा -1, y कितना आ जाएगा, देखिए i के साथ यहाँ पे नंबर कुछ ना हो तो मतलब वहाँ पे क्या होता है 1, तो यहाँ निगेटिव साइन हो तो निगेटिव 1 ले लेंगे। इतना हो जाने के बाद सबसे पहले निकालते हैं हम लोग इसका मॉडुलस। तो मॉडुलस क्या होता है, square root of the x square plus y square. तो x कितना है -1 और y कितना है -1, स्क्वायर कर दिया तो 1 प्लस 1 is equal to √2। इसको r से भी रिप्रेजेंट किया जाता है क्योंकि polar form r in bracket cos theta plus i sin theta. R तो आ चुका है, बचा कितना हमारा, बचा है सिर्फ थीटा मीन्स आर्गुमेंट निकालने के लिए। तो आर्गुमेंट निकालने के लिए आपको याद होगा हम लोग क्या टिक करते हैं, सबसे पहले निकालते हैं थीटा, और थीटा is equal to होता है tan inverse mod y upon x। तो y यहाँ पे कितना आ चुका है tan inverse में -1 और x कितना है -1। मॉड तो लगा हुआ है, पॉजिटिव तो आना ही है, तो tan inverse 1 value आ चुकी है। तो मैंने बोला था कि tan inverse 1 के बारे में हम लोग ये डिसाइड करेंगे कि आखिर tan में 1 वैल्यू जो आती है किस एंगल पे आती है tan में। तो बिल्कुल सही राइट आंसर 45 पे आती है, जिसको 4 क्या लिखते हैं हम लोग, पाई बाई 4 लिखते हैं। तो ये हमारा एंगल आया, सिर्फ थीटा आया है, अभी आर्गुमेंट नहीं आया। थीटा मैं सेम लिखता हूँ, लेकिन आर्गुमेंट जो होगा अभी निकलेगा, वो निकलेगा आपके क्वाड्रेंट के हिसाब से। आप अल्फा भी यहाँ पे लिख सकते हैं अगर आप चाहें, z equal to r cos alpha plus i sine alpha, फिर आप अल्फा को बोल सकते हैं आर्गुमेंट है। बात एक ही है, वैल्यू जो पुट की जाएगी वो आर्गुमेंट की पुट की जाएगी। अभी जो एंगल निकलता है एक्यूट एंगल निकलता है, रियल हमारा आर्गुमेंट नहीं होता है। अब क्या करेंगे, आर्गुमेंट निकालने के लिए हम लोग पहचानेंगे जो हमारे पास पॉइंट है, मीन्स जो एक्स वाई की वैल्यूज़ हैं वो कैसी हैं। देखिए x कितना है -1, y कितना -1, दोनों के दोनों निगेटिव हैं। तो दोनों निगेटिव होने पे हम लोग आर्गुमेंट निकालने के लिए सोचेंगे कौन सा क्वाड्रेंट होना चाहिए। अगर दोनों वैल्यूज निगेटिव होती हैं, इसका मतलब ये है कि वैल्यू हमारे किस क्वाड्रेंट पहुंच रही है, तीसरे में पहुंच रही है, दोनों निगेटिव होने पे, यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में वैल्यू पहुंच चुकी है। थर्ड क्वाड्रेंट में होने पे आर्गुमेंट जो होता है माइनस पाई माइनस थीटा, और थीटा हम लोग निकाल चुके हैं कितना है पाई बाई 4, घटा देते हैं कितना आएगा 4 इधर 1 इधर, तो मीन्स निगेटिव पाई बाई 4। तो ये हमारा आर्गुमेंट आया है। polar form इसके बाद आएगी। तो polar form is equal to z is equal to r cos theta plus i sine theta. आपको करना है क्या, सिर्फ यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है। आर कितना निकाल था √2, इसको हटा देता हूँ साइड में, √2 cos minus 3 pi by 4 plus i sine minus 3 pi by 4। आप चाहें इस जो निगेटिव साइन है इसको इसके अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। मतलब निगेटिव कॉस में ऑलवेज वैल्यू कैसी होती है, प्लस होती है, लेकिन साइन में निगेटिव बाहर आ जाता है। मतलब cos minus theta equal to होता है कॉस थीटा, और कॉस वो उसके साइन माइनस थीटा जो होता है माइनस साइन थीटा होता है। तो इस चीज़ को मैंने यूज़ किया और कंप्लीट आंसर आ चुका है। इसी तरह से और क्वेश्चन भी इसमें हैं। क्वेश्चन नंबर दे रखा है इसमें 6 7, एक और मैं क्वेश्चन करा देता हूँ और बाकी मैं देता हूँ होमवर्क में, लगाइएगा, कोई डाउट हो मैसेज कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करता हूँ 8 क्वेश्चन। 6 7 मैंने नोट नहीं किया है, आप लगा सकते हैं। अगर आपको 6 7 क्वेश्चन में कुछ 6 क्वेश्चन को डाउट हो रहा है तो 8 क्वेश्चन देख के लगाएंगे तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं 8 क्वेश्चन। तो 8 क्वेश्चन में सबसे पहले इसको आप जनरल फॉर्म में लिख दीजिए, यानी x plus I Y में, तो यहाँ तो x का टर्म ही नहीं है तो 0 मान लेंगे और प्लस आई, ठीक है। तो कंपेयर किससे करेंगे, x plus I Y, तो x कितना होगा, 0 हो जाएगा, y is a coefficient of the I means 1, ठीक। तो अब निकालते हैं इसका modulus, x square plus y square. Question वही है, पोलर फॉर्म में चेंज करना है, चेंज इनटू पोलर फॉर्म। तो कितना आ जाएगा, 0 का स्क्वायर 1 का स्क्वायर, तो बचा कितना 1, और 1 का स्क्वायर रूट कितना होता है, 1 ही होता है, तो इसको r से रिप्रेजेंट कर देंगे। इसके बाद इतना हो जाने के बाद निकालते हैं इसका आर्गुमेंट। आर्गुमेंट के लिए पहले निकालते हैं थीटा, तो tan inverse mod y upon x, तो tan inverse mod y कितना आया, y तो 1 है, और नीचे क्या डालेंगे, 0 डालेंगे। अब बताइए 0 1 अपॉन 0 क्या होता है, 1 अपॉन 0 जो होता है आपका इनफाइनाइट होता है, इनफाइनाइट लिख दीजिए। अब ये सोचिए कि इनफाइनाइट जो आता है tan में किस एंगल पे आता है, tan में इनफाइनाइट वैल्यू आपकी किस एंगल पे आएगी, तो वो जो होता है बिल्कुल सही है, पाई बाई 2 पे आता है। पाई बाई 2 मीन्स 90 डिग्री पे आपको इनफाइनाइट मिल जाता है। ये हमारा थीटा हो गया। लेकिन ये आर्गुमेंट कंप्लीट नहीं हुआ है, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पॉइंट पहचानेंगे। तो पॉइंट कितना था हमारे पास, x तो 0 था और दूसरा क्या था, 1 था। तो इस पे आते हैं क्वाड्रेंट पे, तो ये पहली वैल्यू कैसी पॉजिटिव, दूसरी वैल्यू कैसी पॉजिटिव। जब दोनों पॉजिटिव होते हैं तो इसका मतलब है कि एंगल हमारा पहुंचा फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो भी एंगल आता है वही हमारा आर्गुमेंट होता है। तो इसका मतलब ये है ARG of Z का मतलब होता है आर्गुमेंट ऑफ z, हमारे पास वो आएगा जो मैंने यहाँ पे थीटा निकाला है, सेम एस। इतना हो जाने के बाद अब निकालते हैं इसकी पोलर फॉर्म। तो पोलर फॉर्म में हम लोग क्या करेंगे, जानते हैं z is equal to r cos theta plus i sine theta. आप अल्फा भी लिख सकते हैं, मर्जी है आपकी, कॉन्सेप्ट जब क्लियर हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो cos 90 plus i sine 90, ठीक है, वैल्यू नहीं पुटअप की जाती है, ना करिए cos 90 0 put कर दें, फिर वही आंसर आ जाएगा जो आपका स्टार्टिंग में क्वेश्चन था। तो आपको यहीं पे छोड़ देना होता है। तो कंप्लीट एक्सरसाइज हो चुकी है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। और अच्छा वीडियो लगे तो लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए, बताइए अपने फ्रेंड्स लोगों को, वो भी इस चैप्टर पे को क्लियर करके सीख लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।